The Watcher presents Hollywood Movie, Bad Teacher उसने कुछी दिनों में उसके लाख रुपे उड़ा दिया है और उसे ये तक नहीं पता कि उसका बड़े कव है अपनी बात कहकर उसका बॉइफरेंड एलिजाबेट को अपने घर से निकाल देता है जिसके बाद एलिजाबेट को फिर से अपने उसी अस्कूल में टीचर की नौकरी वापस जॉइन करनी पड़ती है अस्कूल के पहले दिन एलिजाबेट की मुलकात एक टीचर से होती है जिसका नाम एमी रहता है और वो बहुत friendly nature की रहती है और वो Elisabeth से भी दोस्ती करने का ट्राइ करती है पर Elisabeth बहुत ख़डूस और बत्तिमिज टाइप की औरत रहती है ताकि वो और भी ज्यादा होट दिख सके जिससे उसे किसी भी अमीर आदमी को पटाने में असानी हो इसके बाद स्कूल के बाद Elisabeth कलब भी जाती है इस चक्कर में ताकि उसे वहाँ कोई अमीर इंसान मिल सके पर उसका प्लान फेल हो जाता है और नसे के चकर में सुबह उसकी नीन पूरी नहीं होती जिसके बाद स्कूल में अपनी पहले ही कलास में वो पढ़ाने के बज़ाए टीवी पर फिल्म लगा कर खुद सो जाती है इसके बाद लच ब्रेक होने पर वो कैंटेंज आती है तो वहाँ उसे वो जिम टीचर वापस मिलता है जिसका नाम रसल रहता है और वो एलिजाबेट को कई सालों से चाहता था पर क्योंकि वो अमीर नहीं रहता है तो एलिजाबेट उसे बार बार इग्नोर करती रहती है इसी बेच एमी वहाँ आ जाती है और वो एलिजाबेट से दोबारा दोस्ती करने का ट्राइ करती है पर एलिजाबेट इस बार भी उसकी बेज़ेती करके बीच लंच में ही निक पर एक बात कि उसे टेंसन हो जाती है कि एसकोर्ट की जो एक्स थी वो काफी होट थी और ये जानने के बाद एलिजाबेथ और डेस्पिरेट हो जाती है ब्रेट सरजरी करवाने के लिए पर उसका सपना तूट जाता है जब वो डॉक्टर से बात करती है वहाँ उसे पता पर जब उसे लगता है कि उसके लिए सारे रास्ते बंद हो चुके है तब ये उसकी एक स्टुडेंट उससे आकर कहती है कि आने वाले वीकेंड में उसकी सेवंथ ग्रेट की टीम कारवास करने जा रही है तो अगर वो भी अपनी कारवास कराना चाहे तो वो वहाँ आ सकती है उसकी बात सुनकर पहले तो अलीजाबैत उसे एकनोर कर देती है पर वो लड़की उसे जैसे ही बताती है कि पिछले बार कारवास से उन्होंने 6,000 डॉलर्स कमाये थे तो अलीजाबैत सौक हो जाती है और उससे कहती है कि इस बार कारवास में वो भी उसके टीम के साथ च जाती है जिससे सभी लोग attract हो जाते हैं और वहाँ कारवर्स करने की line लग जाती है और Elizabeth पैसे कलेक्ट करने के मामले में सारी record तोड़ देती है पर Amy उसे देख लेती है और principal से जाकर complain करती है कि उसे सक है कि Elizabeth ने कारवर्स से कमाए कर डिसाइड करती है और इसके लिए जब Elizabeth असकोर्ट से बात कर रही होती है तो उसके सामने Elizabeth की सरजवी वाली बात उठा देती है पर Amy का प्लान फेलो जाता है असकोर्ट सबसे कहता है कि उसे ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो अपने सरीर को खुपसूरत बनाना नहीं छोड़ते हैं और इसके बाद Elizabeth के साथ और भी चीज़े उसके फेबर में होने लगती है उसे पैसे कमाने के और नए-ने जरिये मिल जाते हैं दरसल पैरेट्स टीचर मीटिंग में कुछ पैरेंट्स उसे अपने बच्चों पर ज़्यादा ध्यान देने के लिए उसे एक्स्ट्रा पैसे देते हैं जिसके बाद Elizabeth खुस हो जाती है कि उसके साथ अब सब कुछ अच्छा हो रहा है पर जल्दी ही उसकी खुसी में ग्रेहन लग जाती है पर क्योंगी रसल अभी भी गरीभी रहता है तो वो उसे प्यार वाले फिलिंग से एक्सेप्ट नहीं करती तो Elizabeth उसे एडवाईज देती है कि वो उसका पीछा छोड़ दे च्यूंकि रोजी उसे पसंद नहीं करने वाली और वो यह सब इसलिए जानती है क्योंकि वो भी एक समय सुपर होट हुआ करती थी और वो उसके जैसे लड़कों को भाव नहीं देती थी Elizabeth की बास उनकर गेराट उदास हो जाता है पर Elizabeth नहीं चाती थी कि वो उसे जुटा दिलासा दे कर उसे गलत उमीद दे इसके बाद जब छुटियां खतम हो जाती है तो अस्कुल पहाशने पर असकॉर्ट Elizabeth और Lynn को अपने कलब में आने के लिए इन्वाइट करता है जिससे Elizabeth के मान में वापस उमीद जग जाती है कि उनके बीच कुछ हो सकता है पर उसे दोबारा जोड का छटका लगता है जब वो उस कलब में Amy को भी देखती है और उससे भी बुरा तब होता है जब असकॉर्ट Amy के लिए गाना गाता है जिसके बाद Elizabeth लीन के साथ वाँ से गुस्से में निकल जाती है पर उसका मूर्ट अफसांत हो जाता है जब लीन उसे बातों बातों में बताती है कि कुछ ही महनों में पूरे अस्टेट में एक टेस्ट होने वाला है जिसमें जिस टीचर के क्लास का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा रहेगा उसे 5700 डॉलर्स मिलेंगे जिसके बाद एलिजाबेट पूरी तरह से बदल जाती है और एक एक टीचर बन कर स्टुडेंट्स को पढ़ाती है पर जल्दी उसे पता चल जाता है कि इन सब का कोई फायदा नहीं होने वाला है क्योंकि उसने साल बर किसी को कुछ नहीं पढ़ करता है वो उसके ड्रिंक में नसेगी दवाई मिला देती है और वहां से एक टेपर चोरी करके ले आती है जिसके बाद एलिजाबेट के सारे स्टुडेंट्स पूरे स्टेट में टॉप करते हैं और उसे 5700 डॉलर्स मिल जाते हैं और इसके साथ ही एलिजाबेट के 9000 डॉल ले आती है और अपने डेक्स को एलिजाबेट के क्लास में रख देती है ताकि वो एलिजाबेट के डेक्स को अपना डेक्स बताकर उसका लॉक दुडवा सके और इस बार उसका प्लान काम कर जाता है उसे एलिजाबेट के ड्रोवर में चोरी की हुए एक्जाम के पेपर्स मिल जाते हैं जिससे वो प्रिंसिपल को जा कर दे देती है और प्रिंसिपल भी इस बाद सबूत मिलने पर उससे कहाता है कि वो एलिजाबेट के इस हरकत के लिए उससे सजा दिलवाएगा पर प्रिंसिपल एमी से कहाता है कि उससे कनफरमेशन के लिए उस प्रोफेसर की गवाई चाहिए तभी वो Elisabeth को कोई punishment दे सकता है प्रिंसिपल की बात सुनकर Amy उस प्रोफेसर के पास जाती है और उसे धमकाती है कि अगर उसने सब के सामने सच नहीं कहा तो वो उसे फसाकर जेल भिजवा देगी जिसके बाद वो प्रोफेसर गवाई देने के लिए मान जाता है इधर Elisabeth असकॉर्ट के धहन बढ़काती है और उसके साथ बिता हुए moment को record करके Amy को भेज देती है जिससे उसे लगे कि असकॉर्ट ने से दोखा दिया है पर Elisabeth की feeling एक पलने बदल जाती है जब अगले दिन Gerard रोजी को सब के सामने poem सुना कर propose करता है और रोजी पूरे class के सामने उसका मजाग उड़ा देती है तब Elisabeth को उस वक्त मैसूस होता है कि वो भी Russell के साथ ऐसा ही कर रही है वो उसके सचे प्याद को ठुकरा कर जुट की तरफ भाग रही है पर फिलाल उसे Gerard के लिए बुरा लगता है जिसके बाद वो उसे सब के सामने hero मैंने का decide करती है वो Gerard को अपनी ब्रा देती है और उसे सब को दिखाने को कहती है जिसके बाद Gerard जब सब के सामने जाता है तो Elisabeth वहां मोजुद सभी से कहती है कि उसने Gerard को रंगे हाथों पकड़ा है दूसरी अस्कूल की एक सीनियर लड़की के साथ और जैसे ही सभी Elisabeth की बातों को न कारते हैं तब Gerard सभी को सबूत के तोर पर वो ब्रा दिखाता है जो Elisabeth ने उसे दिया था पर Emi भूल जाती है कि Elisabeth कितनी खतरनाक है वो Emi की बात सुनते हैं अपने रूम पार्टनर को कुछ फोटोस देकर उस प्रोफेसर के पास भेज़ देती है और उससे कहती है कि अगर उसने किसी को सच बताया तो वो ये फोटोस सभी को दिखा देगी और साथ ही Elisabeth को ये भी पता चल जाता है कि उसे क्लास में जो डेक्स है वो Emi का है क्योंकि Emi अपने डेक्स से अपना अश्टिकर रटाना भूल गई रहती है जिसके बाद Elisabeth पूरी तयारी के साथ प्रिंस्पल के पास जाती है और प्रोफेसर के सबसे मुकरते ही वो कमीटी से कहती है कि वो भी कुछ कहना चाती है उसे पता चल आया कि कोई टीचर अस्कूल में ड्रग यूज़ करती है जिसके बाद अस्कूल में तुरत पूलिस आ जाती है और उन्हें एमी के ड्रोबर से वो ड्रग्स मिल जाते हैं जो कि अलिज़ाबेत के रहते हैं और एमी को इस क्राइन के पनिस्मेट के तौर पर उसे दूसरे स्कूल में ट्रांसफर कर दिया जाता है जो बहुत ही छोटे सहर में रहता है और इधर अब जबकि अलिज़ाबेत बदल गई रहती है तो वो असकॉर्ट का पीछा छोड़कर रसल के पास जाती है और उसे कहती है कि वो भी इससे बहुत प्यार करती है और वो भी यहां कात्म हो जाती है तो यार बस इस वीडियो भी इतना ही वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना और इस तरह के और मुविस के लिए चैनल को सब्स्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए और हाँ जाते जाते इस वीडियो को लाइक करते जाओ